हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। तो नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है आज। तो देखो बच्चों, अपने कर रही थी चैप्टर नंबर 4 विद्युत धारिता, ठीक है, और पार्ट नंबर 8 आज अपने इसका डिस्कस करने जा रहे हैं। और जो अपने आज का टॉपिक है वो है गोलीय संधारित्र की धारिता के बारे में अपने इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक तो था देखो गोलीय चालक की धारिता, वो अलग टॉपिक था, और ये अलग है, ये गोलीय संधारित्र है, वो एक ओनली चालक था और इसमें क्या है, इसमें एक पूरा संधारित्र होगा। तो पिछला जो अपना समांतर प्लेट संधारित्र था वो वहीं पूरा हो गया था। अब आज का थोड़ा टॉपिक आसान था तो तभी आपको मैं नोट से करवा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपना जो आज का टॉपिक है वो है गोलीय संधारित्र की धारिता, ठीक है, कैपेसिटेंस ऑफ स्फेरिकल कैपेसिटर। पहले आपने इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे भी जो गोलीय संधारित्र है ये होता क्या है और इसे कैसे अपने बनाते हैं, ठीक है। तो परिभाषा पढ़ो इसकी, क्या दिया हुआ है कि लगभग समान आकार के सहकेंद्रीय गोलों से बनी हुई युक्ति जिसमें दोनों गोलों पर आवेश का परिमाण समान परंतु प्रकृति क्या हो, विपरीत हो, गोलीय संधारित्र कहलाता है। यानी क्या हो कि अपने पास एक ऐसा संधारित्र हो जिसमें क्या हो, दो सहकेंद्रीय गोले हो, मतलब जिनका केंद्र एक ही हो और एक गोला तो उसमें अंदर पड़ा होगा और दूसरा गोला उसके चारों तरफ क्या होगा, बाहर स्थित होगा। तो उसे अपने क्या कर देंगे, इस गोलीय संधारित्र। और दूसरी कंडीशन इस पे क्या है, जो हर एक संधारित्र की कंडीशन होती है क्या, कि जो हर एक गोला है उस पे समान आवेश होगा लेकिन प्रकृति विपरीत होगी आवेशों की, ठीक है। तो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसमें, वो देखो नेक्स्ट पॉइंट अपने अपने पास कि इसमें आंतरिक गोला ठोस या खोखला हो सकता है परंतु बाह्य गोला हमेशा खोखला होगा। अब ये पॉइंट मैंने अपनी तरफ से ऐड किया है, आपकी बुक में नहीं है, कि आंतरिक गोला यानी जो ये आपको ये जो डायग्राम दिख रहा है इसमें ये अंदर वाला जो गोला है, तो अंदर वाला गोला आपका ठोस या खोखला कुछ भी हो सकता है, लेकिन जो बाहर वाला गोला है ये क्या होगा, हमेशा खोखला ही होगा। क्योंकि अगर मान लो खोखला नहीं हुआ तो क्या होगा, अंदर वाला गोला आप रख ही नहीं पाओगे इसके अंदर। तो मतलब जो बाहर वाला अपने गोला लेते हैं वो क्या होता है, खोखला होता है, और जो अंदर वाला गोला है वो ठोस भी हो सकता है, खोखला भी हो सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है इसमें, गोलीय संधारित्र की संरचना के बारे में। भी गोलीय संधारित्र में संरचना क्या होती है इसकी, तो पहले मैं आपको डायरेक्टली इस डायग्राम के थ्रू समझा देता हूँ भी इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है गोलीय संधारित्र की। तो इसमें देखो बच्चों, दो गोले होते हैं जो आपको ब्लू कलर में गोले दिख रहे हैं। पहला जो गोला है उसका नाम अपने ए लिख दिया और दूसरा गोला है उसका नाम अपने क्या लिख दिया, बी।
ए और बी क्या है यहाँ पे, दो गोले हैं अपने पास, ठीक है। तो अब क्या होगा कि अपने इसमें क्या करते हैं, इसमें आपको हमेशा याद रखना है कि हमेशा अंदर वाले गोले को आवेश देते हैं। क्या करेंगे, अंदर वाले गोले को आवेश देंगे, तो मतलब अपने क्या किया, अंदर वाले गोले को माइनस क्यू आवेश दे दिया, ठीक है ना। अब, अब इसमें थोड़ा सा जो समांतर प्लेट संधारित्र है उससे थोड़ा सा उल्टा काम होगा। उसमें आप क्या करते थे, एक दो प्लेटें लेते थे, एक प्लेट को क्या कर देते थे, प्लस आवेश दे देते थे, और दूसरे पर प्रेरण के कारण क्या आ जाता था, माइनस आवेश आ जाता था, ठीक है। तो अब और बाहर वाली साइड इसके क्या आ जाता था, प्लस आवेश आ जाता था, और बाहर वाली साइड को अपने ग्राउंडेड कर देते थे, और ये वाला प्लस आवेश खत्म हो जाता था। यही प्रोसेस करते थे समांतर प्लेट संधारित्र को बनाने में। अब इसमें देखो क्या करेंगे, इसमें अपने दो गोले लेंगे ए और बी। अंत बाहर वाला गोला थोड़ा सा बड़ा होगा और अंदर वाला गोला थोड़ा सा क्या होगा, छोटा होगा। देखो इसमें वास्तव में पता क्या होता है कि जो अंदर वाला गोला है वो बाहर वाले की तुलना में बहुत ही यानी कि कम, लगभग बराबर आकार का होता है, यानी इससे बहुत ही कम छोटा होता है। भी अगर आप बात करते हो बाहर वाले गोले की, बाहर वाले गोले की अगर आप त्रिज्या की बात करते हो तो अगर मान लो ये वाली त्रिज्या पाँच मीटर है, इसकी त्रिज्या कितनी है, पाँच मीटर है, तो अंदर वाले गोले की जो त्रिज्या होगी वो लगभग चार पॉइंट नौ या चार पॉइंट आठ मीटर के करीब होगी। मतलब बस इतना की फर्क होता है। आपको बस क्या है कि डायग्राम में दिखाने के लिए अपने ऐसे कर देते हैं कि एक गोला बिल्कुल छोटा बना दिया और दूसरा गोला बिल्कुल क्या बना दे, बड़ा बना दिया, लेकिन दोनों गोले लगभग समान आकार के होते हैं। ये लिखा भी हुआ है लगभग समान आकार के, मतलब थोड़ा सा चेंज होता है, अभी अंदर वाला थोड़ा सा छोटा होता है, बाहर वाला थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि अपने अंदर वाले गोले को माइनस क्यू आवेश देना, आपको ये चीज याद रखनी है आपको, ठीक है। अंदर वाले को माइनस क्यू आवेश देंगे तो क्या होगा कि बाहर वाला गोला है इस पर कोई आवेश नहीं है, तो अब जब आप इसे माइनस क्यू आवेश दोगे तो प्रेरण के कारण इसके अंदर वाली सतह पर तो क्या आ जाएगा, प्लस क्यू आवेश आ जाएगा। ये सारा प्लस आवेश क्या आ जाता है, प्रेरण के कारण अंदर वाले साइड आ जाता है, और बाहर वाली साइड बच्चों आता है माइनस आवेश। ऐसे क्या होता है, माइनस आवेश आ जाता है, क्योंकि अंदर प्रेरण के कारण जो पॉजिटिव आवेश है वो अंदर वाले गोले के नेगेटिव आवेश से क्या होता है, आकर्षित हो जाता है। तो अब अंदर वाले गोले पर तो क्या, सॉरी, जो बड़ा गोला है अपना, उसके अंदर वाली साइड तो प्लस, प्लस क्यू आवेश आ जाता है और बाहर माइनस क्यू आवेश आ जाता है। अब इसके जो बाहर वाली सतह है इसको अपने क्या कर देते हैं, ग्राउंडेड कर देते हैं, मतलब पृथ्वी से जोड़ देते हैं।
तो अब ये नेगेटिव आवेश किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के कारण। तो अब जो इस पे एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है जिसके कारण इसके क्या है, बाहर वाली सतह पर माइनस क्यू आवेश आ रहा है, वो सारे इलेक्ट्रॉन ऐसे इस तार के थ्रू क्या चले जाते हैं, पृथ्वी के अंदर चले जाते हैं। और इस पे क्या बचता है? ओनली प्लस क्यू आवेश बचता है। तो अब देखो बाहर वाले गोले पर प्लस क्यू आवेश बचेगा और अंदर वाले गोले पर माइनस क्यू आवेश बचेगा। तो केंद्र की ओर इसमें क्या हो जाएगा, प्लस से लेके माइनस की तरफ, यानी गोले के केंद्र की ओर एक विद्युत क्षेत्र स्थापित हो जाता है ई वेक्टर। क्या हो जाता है? विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर स्थापित हो जाता है और ये एक संधारित्र बन जाता है। संधारित्र कैसे बनाते हैं अपने? पुराना जो समांतर प्लेट था उसमें भी बिल्कुल यही प्रोसेस की थी। इसको प्लस दे दिया, इसके अंदर वाला माइनस आ गया, बाहर वाला प्लस आ गया, बाहर वाले को क्या कर दिया, ग्राउंडेड कर दिया आपने। तो ग्राउंडेड से ये वाला क्या हो गया आवेश, वहाँ यहाँ पे प्लस आवेश क्या हो गया, निरावेशित हो गया। तो प्लस क्यू माइनस क्यू और इन प्लेटों के बीच क्या हो जाता है, एक समान विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पे है, यहाँ पे भी अपने पास विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। और जो यहाँ पे चीज़ लिखी हुई है एक चीज़, एक तो ये कि ई वेक्टर बराबर जीरो, बाहर ई वेक्टर की वैल्यू जीरो होगी। क्यों होगी? क्योंकि देखो यहाँ आवेश है ही नहीं बाहर वाली सतह पर, अंदर वाला आवेश तो अंदर वाली सतह पर रहेगा, बाहर आ नहीं सकता। कारण क्या है? क्योंकि चालक गोला है, चालक के जहां आवेश उपस्थित होता है वहीं रहता है। तो अब इसके अंदर ही रहेगा, बाहर वाली सतह पर कोई आवेश नहीं है। तो बाहर जो विद्युत क्षेत्र का मान है ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और ये वाला जो गोला है अंदर वाला, ठीक है, अंदर वाला गोला, ये भी तो चालक गोला ही है। तो चालक गोला है तो इसको जो माइनस क्यू आवेश देंगे वो इसकी सतह पर रहेगा, तो अंदर जो इसके विद्युत क्षेत्र होगा चालक गोले के वो क्या होता है, जीरो हो जाता है बच्चों। ठीक है, तो ये जीरो हो गया। तो अब क्या हो गया कि इसमें तभी ये ई वेक्टर ई वेक्टर यहाँ पे जीरो लिखी हुई है, समझ आया। अब बिल्कुल जो सारी स्टोरी मैंने आपको अभी बताई है वो क्या है, यहाँ पे थ्योरी के रूप में उसको लिखा हुआ है। अब थ्योरी में मैं बच्चों आपको बता दूं कि थ्योरी जरूरी नहीं भी जो मैं लिख रहा हूं वही लिखनी है आपको, आप अपनी लैंग्वेज में आसान बना के इसको लिख सकते हैं, बस अर्थ नहीं चेंज होना चाहिए इसका, जो इसका मीनिंग है वो वही रहना चाहिए, बाकी सारा कुछ आप अपनी तरफ से लिख सकते हैं। ठीक है, तो अब देखो क्या है कि चित्रानुसार गोलीय संधारित्र को दर्शाया गया है। इसमें दो गोलीय चालक ए और बी हैं और इनकी त्रिज्याएं आर वन और आर टू हैं। जो गोले हैं उनकी त्रिज्याएं आर वन आर टू ली हुई हैं। सर्वप्रथम आंतरिक गोले बी को माइनस क्यू आवेश दे, देते हैं जो इसकी सतह पर वितरित हो जाता है। प्रेरण के कारण गोले ए की आंतरिक सतह पर प्लस क्यू आवेश और बाह्य सतह पर माइनस क्यू आवेश आ जाता है। तो क्या होता है कि बाह्य गोले के आ, आ जाता है आवेश, माइनस क्यू आवेश आ जाता है। बाह्य गोले ए की बाह्य सतह को भूसंपर्कित कर देते हैं, जिससे केवल क्या होता है, प्लस क्यू आवेश ही बचा रहता है और यह संधारित्र की तरह कार्य करने लग जाता है। क्योंकि देखो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो गया, विद्युत क्षेत्र से विभवांतर आ जाएगा और विभवांतर से धारिता उत्पन्न हो जाएगी, मतलब ये क्या है, एक संधारित्र है बच्चों, ठीक है ना। तो ये संधारित्र की तरह काम करने लगता है। अब चलो संधारित्र की तरह काम तो करवाने लगा दिया इसको, अब बात आती है इसका सूत्र निकालने की, सूत्र कैसे निकालेंगे। तो सूत्र में मैंने आपको तीन स्टेप बताए हुए हैं वही। अब अपने एस, अब एक चीज़ अपने को ये पता है कि बाहर वाले गोले पर तो प्लस क्यू आवेश है और अंदर वाले पर माइनस क्यू आवेश है, और लगभग क्या है ये समान है, मतलब कि समान है, समान का मतलब जो ये बीच वाला गैप आपको दिख रहा है ना, इस गैप को आप नगण्य मान सकते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा कम गैप है ये। दिखने में बड़ा लग रहा है लेकिन ये गैप होता क्या है वास्तव में, जो गोलीय संधारित्र होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा कम मिलीमीटर माइक्रोमीटर की कोटि का भी होता है गैप ये वाला, ठीक है। तो आपको ये गैप बहुत ही कम मानना है। तो अब अपने क्या करेंगे कि इस, यहाँ पे कोई भी इसके बीच एक बिंदु ले लेंगे, एक बिंदु लेंगे, उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का मान, तो विद्युत क्षेत्र का मान तो निकालने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि चालक गोले के लिए अपने को विभव का मान डायरेक्टली पता है। मैंने आपको कहा था कि धारिता निकालते हैं तो उसमें तीन स्टेप फॉलो करते हैं अपने, ई, वी और सी। पहले ई का मान, फिर इस ई से वी का मान निकालते हैं। वी का मान कैसे, ई इंटू डी फॉर्मूला लगा के, ठीक है। और फिर लास्ट स्टेप में अपने क्या करते हैं, C is equal to Q बटा वी फॉर्मूला लगाया और इससे क्या किया अपने धारिता का मान निकाल लिया। तो अब मैंने कहा था कि जब आपको ई का मान लिखने की जरूरत ना हो, वी का आपको सूत्र पता हो, तो आप लिख सकते हो वी का सीधा मान, जैसे अपने गोलीय चालक वाले में लिखा था, ठीक है। तो वहां पे वी का मान अपने वी बराबर के क्यू बटा आर सीधा लिखा था। तो यहाँ भी गोले हैं तो यहाँ वी का मान सीधा आ जाएगा, ई का मान लिखने की जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। तो अब देखो अपने क्या करेंगे, यहाँ इसके बीच एक पॉइंट लेंगे, यहाँ इसके बीच क्या लेंगे, एक पॉइंट लेंगे। तो अब ये पॉइंट क्या होगा, अब देखो आप में से कई स्टूडेंट सोचेंगे कि सर ये वाली are to दूरी है, ये वाली आर वन दूरी है, तो इस पॉइंट की जो दूरी होगी कि इससे वो लगभग क्या होगी कि आपकी कुछ अलग होगी दूरी आर वन और are to से। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो आपकी are to दूरी है वो भी क्या है, ये वाली दूरी, सॉरी ओ से लेके अगर मैं इस पी पॉइंट की बात करूं तो ओ से लेके पी तक की दूरी भी लगभग are to के आपको बराबर माननी पड़ेगी। Are to के बराबर क्यों माननी पड़ेगी बच्चों, कारण मैंने आपको अभी बताया है, क्योंकि ये वाला जो गैप है ये क्या होता है, बहुत ही कम होता है। तो अपने इस कम गैप के कारण जो दूरियां लेंगे अपने, इसके बीच कोई भी पॉइंट की दूरी ले लो वो लगभग अपने are to के बराबर ही लेंगे। अब दिखने में तो लग रहा है कि ये वाली बहुत बड़ी दूरी है, इसका मान चेंज होना चाहिए, तो वास्तव में ऐसा नहीं होता है क्योंकि ये वाला गैप बहुत ही कम होता है, तो अपनी दूरी लगभग बराबर ही लेंगे।
तो अब वही चीज़ है कि अगर मैं कहूँ सूत्र स्थापना तो दोनों गोलों ए और बी की त्रिज्याएं आर वन और are to हैं, आर वन और are to हैं दोनों की त्रिज्याएं। तो अब बी के पृष्ठ पर स्वयं के आवेश के कारण विभव, या अपने किसी पॉइंट पर कर लें, या यहाँ आपकी बुक में पता है क्या दिया हुआ है, इसका पृष्ठ ही ले लिया, अभी इसके पृष्ठ पर बिंदु ले लो, वो कहता है क्या करें कि इसके पृष्ठ पर ही बिंदु ले लें, यहाँ पे कोई पी बिंदु ले लिया, इस बिंदु पर विभव का मान लिखते हैं अपने। तो विभव का मान दो गोलों के कारण होगा यहाँ पे, एक तो ये खुद जो गोला है और एक ये बाहर वाला गोला है। तो अब देखो, एक पहले तो मैं लिखता हूँ इस खुद के गोले के कारण, तो इस खुद के कारण लिखूंगा तो ये क्या है, एक चालक गोला है, चालक गोले की सतह पर बिंदु स्थित है, चालक गोले पर माइनस क्यू आवेश है, तो चालक गोले की त्रिज्या are to है, तो इसकी सतह पर विभव का मान बताओ क्या होगा, क्या होगा सतह पर विभव का मान, माइनस के क्यू बटा में क्या हो जाएगा बच्चों, are to हो जाएगा, क्योंकि गोले की त्रिज्या are to और आवेश माइनस क्यू है, तो माइनस अपने विभव में साथ लेते हैं। समझ आया? तो वही चीज यहाँ पे लिखी है कि बी के पृष्ठ पर स्वयं के आवेश के कारण विभव we one बराबर क्या हो जाएगा, माइनस के क्यू बटा आर हो जाएगा, माइनस के क्यू बटा are to हो जाएगा, सॉरी जो बी है गोला उसके कारण। अब नेक्स्ट अपनी बात करते हैं, चलो अंदर वाले गोले के कारण तो विभव आपने लिख लिया इस बिंदु पर किसी पर, अब इस बाहर वाले गोले के कारण बताओ भी इस बिंदु पर विभव क्या होगा, सोचो क्या होगा विभव इस पर। भाई ये जो बाहर वाला गोला है इसके अंदर एक बिंदु स्थित है ये, तो इस पर विभव का मान क्या होगा, जो इसकी सतह पर होगा वही तो होगा, क्योंकि चालक जो होता है, चालक में क्या होता है कि जो विभव का मान है, अगर चालक गोला लिया है, जो चालक गोले की सतह पर विभव है वही उसके अंदर होता है, क्योंकि अंदर विद्युत क्षेत्र जीरो होता है तो विभव का मान कांस्टेंट होता है, अंदर आवेश नहीं होता उपस्थित। अब ये जो कॉन्सेप्ट है ना बच्चों, अगर आपको समझ नहीं आ रही तो इसका मतलब ये है कि आपने पीछे वाला नहीं पढ़ा हुआ चैप्टर, तो एक बार उसको जरूर पढ़ना। जो आपके गोले हैं, गोलों के कारण विभव निकालते हैं, किस गोले के अंदर जीरो होता है किसके कारण नहीं होता है, वो आपको सारा पता होना चाहिए बच्चों, फिर समझ आएगा ये वाला। अगर आपको नहीं पता तो आपको पता ही नहीं लगेगा भी सर जीरो कैसे ले रहे हो आप, सर समान कैसे ले रहे हो, तो वो आपको तभी पता लगेगा अगर आपका विभव वाला टॉपिक तैयार है तो। गोले के कारण चाहे वो अचालक है, चाहे वो चालक है, चाहे वो खोखला गोला है, कोई भी गोला है, सारों के कारण विभव आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि जो ये वाला बिंदु है, अगर मान लो इसकी सतह वाला बिंदु की बात करता हूँ, तो इस गोले के तो अंदर स्थित है ये, और गोले के अंदर कोई भी चालक गोला उसके अंदर स्थित बिंदु पर जो विभव होता है वो उसकी सतह के क्या होता है, बराबर होता है। तो इसकी सतह पर विभव मान लेते हैं कि के क्यू बटा क्या है, आर वन है। के क्यू बटा क्या है, आर वन है। तो वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है कि बी के पृष्ठ पर ए गोले पर उपस्थित प्लस क्यू आवेश के कारण विभव we to बराबर के क्यू बटा आर वन हो जाएगा, आर वन हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पे कारण भी लिखा है क्योंकि बी गोला ए के अंदर है और ए एक खोखला चालक गोला है, अतः इसके सतह के अंदर वह सतह व अंदर का विभव क्या होगा, समान होगा। ठीक है, ये इसका कारण लिखा हुआ है। अब देखो अगर मैं उस पॉइंट पर परिणामी विभव की बात करूं तो दो गोलों के कारण विभव आ रहा है वी वन वी टू, दोनों को जोड़ देते हैं तो जो बी गोला है, बी गोले की जो सतह है इस पर परिणामी विभव क्या हो जाएगा, इस बिंदु पर क्या हो जाएगा, माइनस के क्यू बटा आर टू और प्लस के क्यू बटा आर वन। के क्यू कॉमन लिया तो अंदर बचा एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. ठीक है, अब, अब इसका क्या करेंगे, अपने एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेंगे तो R one R two LCM आ जाएगा और ये वाला इसके नीचे आर वन है तो are to नहीं है तो ये are to इधर और आर वन इधर, तो R two minus R one इसका क्या आ जाएगा, विभव आ जाएगा अंदर वाले गोले के बी बिंदु पर अगर विभव की बात करूं। अब देखो अगर बाहर वाले, ये तो अंदर वाले गोले की सतह का विभव है, अगर मैं बाहर वाले गोले की सतह का विभव निकालूं तो क्या होगा भाई, यहां पे आपने क्या किया, किसी बिंदु पर विभव का मान निकाला तो विभव का मान आपके पास आ गया, अभी दोनों गोलों के कारण विभव होगा। अब देखो अगर मैं यहां पे बात करूं तो यहां पे क्या हो जाएगा, विभव का मान क्या होगा बता सकते हो क्या मुझे? अगर इसकी बात करूं तो आप देखो गोले की ये बाहर वाली सतह है, इस बाहर वाली सतह पर बिंदु की बात कर रहा हूं मैं, जो बाहर वाला गोला है उसकी दो सतहें हैं, एक ऊपर वाली एक अंदर वाली। ठीक है, ऊपर वाली जो सतह है उस पर अगर बिंदु लूं तो उस पर विभव की बात कर रहा हूं, अंदर वाली सतह पर बिंदु, बिंदु की बात नहीं कर रहा हूं मैं, क्योंकि अंदर वाली सतह पर आवेश है। लेकिन अगर मैं बाहर वाले की बात करूं तो यहाँ पे कितना है, विभव का मान क्या हो जाएगा, बाहर वाले पॉइंट पर जीरो हो जाएगा, क्योंकि बाहर आवेश ही नहीं है। ई का मान जीरो है तो विभव का मान क्या हो जाएगा, बाहर जीरो हो जाएगा। तो वही चीज है कि बाहर वाला, क्योंकि गोले का बाह्य भाग भूसंपर्कित है और इस कारण इसका विभव क्या होगा, जीरो होगा। दूसरा कारण इसका जीरो होने का ये भी है क्योंकि देखो अगर अपने इसको पृथ्वी से जोड़ रखा है ऐसे तार से, तो अब क्या होगा कि दोनों का विभव क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। जो पृथ्वी का विभव है वो इस गोले की बाह्य सतह का होगा, क्योंकि पृथ्वी का विभव अपने जीरो मानते हैं तो गोले की बाहर वाली सतह का भी जीरो होगा। अब आप में से कई ये सोचेंगे कि सर जीरो क्यों होगा, फिर भी नहीं समझ आएगा। तो एक चीज़ मैं आपको और यहाँ पे समझाना चाहूँगा कि अगर मान लो बच्चों आपके पास दो टैंकियां हैं, ठीक है, दो टंकियाँ हैं इस प्रकार पड़ी हुई हैं। अब आपको क्या है कि इस टंकी में तो इतना पानी है भरा हुआ, ठीक है, इस टंकी में इतना पानी है, और इस टंकी में क्या है कि जो पानी का स्तर है वो यहीं पे है बस। और अब अपने क्या कर देंगे, इसको एक पाइप के थ्रू जोड़ दिया, जोड़ दिया पाइप के थ्रू। तो अब इस जो भरी हुई टंकी है इसमें से क्या होगा कि जो पानी है वो इधर आ जाएगा, और कब तक आएगा, जब तक कि दोनों में पानी का जो स्तर है, लेवल है, समान ना हो जाए। मतलब जिसका जिस इसमें जितना पानी है और इसमें जितना पानी है वो बराबर ना हो जाए, तब तक क्या होगा, ये टंकी में पानी इधर प्रवाहित होता रहेगा। यानी दोनों का क्या हो जाएगा, टंकी का पानी का लेवल क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे है। विभव क्या होता है, विभव मैंने आपको पानी की टंकी से तो स्टार्ट करवाया था, तो वही चीज़ यहाँ पे है कि जब अपने क्या करते हैं, इसको एक तार के थ्रू जोड़ देते हैं, तो ये तार एक पाइप का काम करती है। तो अब इस पे जो अतिरिक्त आवेश था वो अतिरिक्त आवेश तो पृथ्वी में चला गया। अब इस पे आवेश का मान बाहर की सतह पे जीरो है, तो इसका विभव भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि पृथ्वी का विभव जीरो है, मतलब पृथ्वी अपने जैसा बना लेती है बाह्य सतह को, तो बाह्य सतह का विभव जीरो होगा। ठीक है, अब तो समझ आ गया होगा कि बाह्य सतह का विभव जीरो क्यों लिया। अब देखो बाहर वाली सतह वी ए बराबर जीरो है, तो अगर मैं बात करूं कि जो यहाँ पे अगर दो बिंदु लेते हैं अपने भी, एक तो बाह्य सतह वाला बिंदु और एक अंदर वाली सतह जो गोला है उसकी सतह पर बिंदु, इन दोनों बिंदुओं के मध्य विभवांतर की बात करूं, क्यों विभवांतर क्यों निकालना पड़ेगा, क्योंकि धारिता निकालनी है, तो धारिता से पहले विभवांतर जरूरी होता है। तो अपने क्या करेंगे कि जो इसकी सतह पर विभव होगा बाहर वाले पर और जो अंदर वाले पर होगा, दोनों को माइनस कर देंगे। क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तभी आता है विभवांतर। वी ए बी बराबर वी ए माइनस क्या हो जाएगा, वी बी. अब वी ए का मान तो है जीरो और वी बी का मान आपने ऊपर निकाला हुआ है, ये वाली चीज रख दी यहाँ पे, तो आपके पास वी ए बी का मान आ गया K Q R one minus R two और बटा में आर वन आर टू, क्योंकि देखो ये वाला माइनस जब अंदर जाएगा, इसके अंदर जाएगा, तो इनके निशान चेंज हो जाएंगे ऊपर वालों के। ये R two minus R one था तो ये आर वन माइनस क्या हो जाएगा, आर टू हो जाएगा। ये आ गया विभव विभवांतर का मान। अब धारिता जब निकालते हैं तो धारिता क्या होता है, क्यू बटा वी विभवांतर, ठीक है, तो क्यू बटा में वी का मान अपने ये वाला रख देते हैं जो ये वाला है। अब आपको देखो इतना झंझट किया क्यों, एक चीज और समझ लो, यहाँ पे कई बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि सर वी बी यहाँ पे आपने वी ए बी क्यों लिखा, वी ए या वी बी क्यों नहीं लिखा। तो अगर मैं समांतर प्लेट संधारित्र की बात करता हूं तो समांतर प्लेट संधारित्र में अपने इसको प्लस आवेश देते थे, इसको माइनस आवेश देते थे, और इस पर विद्युत क्षेत्र का मान निकालते थे प्लेटों के बीच किसी बिंदु पर। अब बताओ मुझे, ये विद्युत क्षेत्र दोनों प्लेटों के कारण ही होता था, एक के कारण सिग्मा बटा दो एप्सिलॉन नोट, दूसरे के कारण सिग्मा बटा दो एप्सिलॉन नोट, दोनों को जोड़ा तो तब कितना आता था, सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन नोट। दोनों प्लेटों के कारण विद्युत क्षेत्र आता था। और जब अपने V का मान लिखते थे V बराबर E इंटू डी लिखते थे यहाँ पे। तो ये विभव ना हो कि विभवांतर होता था दोनों प्लेटों के बीच। विभवांतर क्यों होता था? क्योंकि ये जो विद्युत क्षेत्र है ये दोनों प्लेटों के कारण ही है यहाँ पे। तो विद्युत क्षेत्र जब दोनों प्लेटों के कारण है तो ये जो विभव दो प्लेटों के कारण क्या होगा, विभवांतर ही होगा यहाँ पे। तो समांतर प्लेट संधारित्र में भी अपने विभवांतर ही लेते थे। तो आप यहाँ पे एक पॉइंट की बात ना करके दो पॉइंट के बीच में क्या ले रहे हो, विभवांतर ले रहे हो। तो यहाँ आपको विभवांतर ही लेना पड़ेगा बच्चों, विभव नहीं ले सकते आप किसी पॉइंट पर, क्योंकि दो प्लेटें होती हैं आपको, और जहाँ दो चीजें आ जाएं वहां विभव ना लेके विभवांतर ही लेना होता है। इतनी बात याद रख लो आप, ठीक है। तो Q बटा वी ए बी आ गया, तो वी ए बी का मान रख दिया, तो Q से Q cancel हो गया। तो अब क्या बचेगा, ये वाला आर वन आर टू चला जाएगा ऊपर, तो आर वन आर टू बटा में K और आर वन ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, R one minus R two. और आपको पता है कि K का मान वैसे तो क्या होता है, वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट होता है, यही होता है वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट। लेकिन आपको पता है कि अगर मैं इस के को इधर ले आऊँ तो एक बटा के का मान, ये एक बटा के ही है यहाँ पे, इसका मान क्या हो जाएगा, सीधा फोर पाई एप्सिलॉन नोट, तो वही लिखा है four pi epsilon naught R one R two बटा में R one minus R two. अब एक चीज़ आप यहाँ पे ये याद रख लो कि आप बच्चों जरूरी नहीं कि इसमें आर वन और आर टू इसी हिसाब से मानने हैं, आप अंदर वाले को आर वन मान सकते हो, बाहर वाले को आर टू मान सकते हो। तो आपका फॉर्मूला वैसे इतना चेंज होगा कि ये वाला जो नीचे R one minus R two आ रहा है, ये R two minus R one आ जाएगा। और एक चीज़ अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि आर वन आर टू कैसे आएगा या और आएगा, तो आप एक चीज़ यहाँ पे ये याद रख लो कि जो आपका फाइनल रिजल्ट आना चाहिए धारिता वाला, धारिता वाला फाइनल रिजल्ट आना चाहिए, उसमें बड़ी त्रिज्या में से छोटी त्रिज्या माइनस होनी चाहिए बस। ऊपर वाले माइनस प्लस आप सेट कर दोगे उसी हिसाब से, मुझे पता है, ठीक है। ऊपर वाला माइनस प्लस सब कुछ सेट हो जाएगा कि यहाँ पे कई बच्चे भूल जाएंगे। अगर मान लो यहाँ पे आपने क्या कर दिया कि V B B minus V A कर दिया, तो माइनस का निशान चेंज नहीं होगा यहाँ पे, तो आपका आंसर गलत आएगा, छोटी में से बड़ी त्रिज्या माइनस आ जाएगी। तो आपको बस लास्ट में एक चीज याद रख लो यहाँ पे कि बड़ी में से छोटी त्रिज्या माइनस होनी चाहिए बस, ठीक है। ये शॉर्ट तरीका है इसको याद रखने का, जो आप ट्रिक्स लगाते हो ना वो ट्रिक ही है एक तरह की, ये याद रखने की भी यहाँ नीचे जो माइनस का माइनस होना चाहिए वो बड़ी में से छोटी त्रिज्या ही माइनस होनी चाहिए। ऊपर वाला आप मुझे पता है आप सभी यानी कि इतने स्मार्ट हो कि उसको सेट कर दोगे आप, ठीक है। <laughs> अब नेक्स्ट क्या है कि अतः स्पष्ट है कि गोलीय संधारित्र की जो धारिता होती है वो दोनों गोलों की त्रिज्याओं के अंतर के व्युत्क्रमानुपाती होती है। भाई आपका जो ये देखो धारिता है, ये इन दोनों गोलों की जो त्रिज्याएं हैं उनके अंतर के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है। अतः धारिता बढ़ाने के लिए यह अंतर कम होना चाहिए। तो अगर आपको कहीं भी धारिता ज़्यादा हो तो इसके व्युत्क्रमानुपाती है, मतलब R one minus R two का मान क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। R one minus R two क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, तभी क्या होगा, जो आपके पास धारिता का मान है ये ज़्यादा होगा। तो R one minus R two कम कब होगा, कम तब होगा जब आपके पास आर वन और are to दोनों के मान लगभग बराबर हो। कैसे कि अगर मान लो आप आर वन का मान ले रहे हो दस और are to का ले रहे हो पाँच, तो R one minus R two क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा दोनों का अंतर। अब अगर मैं कहूँ कि आर वन का मान तो दस ही ले लो और are to का मान आप नौ ले लो, तो दोनों का अंतर अब कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो अब मुझे बताओ कि अंतर पहली स्थिति में ज़्यादा आ रहा है या दूसरी में? पहली स्थिति में ज़्यादा आ रहा है और दूसरी में क्या आ रहा है, कम अंतर आ रहा है। तो अपना अंतर कम से कम होना चाहिए अगर अपनी धारिता ज़्यादा है। तो इसी कारण क्या होता है कि जो दोनों गोलों की त्रिज्याएं हैं वो लगभग समान लेते हैं, अपने थोड़ा सा डिफरेंस लेते हैं। लगभग समान त्रिज्या के गोले तभी लेते हैं क्योंकि उससे धारिता काफ़ी बढ़ जाती है गोलों की त्रिज्याओं में अंतर करने से, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं कि गोलीय जो संधारित्र होता है उसकी जो आ, उसकी जो धारिता है या उसकी जो त्रिज्याएं हैं दोनों गोलों की वो लगभग समान क्यों लेते हैं या लगभग समान आकार के गोले गोलीय संधारित्र में क्यों यूज में लेते हैं। तो उसका कारण यही है कि धारिता का मान बढ़ाने के लिए अपने क्या करते हैं, लगभग समान अपने त्रिज्या के इसमें गोले लेते हैं, ठीक है। अब इसमें दो पॉइंट दिए हुए हैं तो वो देख लो, दो तीन पॉइंट हैं। पहला क्या है कि यदि गोलों के मध्य एप्सिलॉन आर परावैद्युतांक वाला पदार्थ भरा हो, तो अब जो एप्सिलॉन जीरो आ रहा था, एप्सिलॉन नॉट आ रहा था, उसकी जगह एप्सिलॉन माध्यम, और आपको भली भांति पता है कि एप्सिलॉन माध्यम होता है एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन आर के बराबर। तो अब ये four pi epsilon naught R one R two बटा में R one minus R two, ये तो ऊपर धारिता थी निर्वात में और इंटू एप्सिलॉन आर। तो यहाँ वही चीज़ आ गई जो अपने पहले सभी सूत्रों में निकाली है कि जो धारिता का मान है वो परावैद्युत पदार्थ रखने पर एप्सिलॉन आर गुणा क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ये हर एक तरह के संधारित्र के लिए अप्लाई होता है। अब अगर क्या है दूसरी चीज़, अगर अपने ये मान लें कि एक कंडीशन दी हुई है कि आर वन को अनंत मान ले और are to को आर, मतलब जो बाहर वाला गोला है उसको उसकी त्रिज्या तो मान ले अनंत, भी अनंत पे पड़ा हुआ है, और जो दूसरी त्रिज्या उसको आर मान ले are to को। तो अब इसमें क्या होगा, देखो four pi epsilon naught R one R two, अब आर वन का मान तो अनंत है, are to का मान क्या है, आर है, और नीचे R one minus R two तो अनंत माइनस are, तो अनंत माइनस are, अनंत में से कोई भी चीज़ घटा दो अनंत ही रहता है, तो यहाँ पे भी अनंत, ऊपर भी अनंत, अनंत से अनंत हो गया कट, तो ये आ जाएगा four pi epsilon naught R. अब ये कट करके वैसे तो दिखा नहीं सकते, चलो मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि देखो इनफाइनाइट की वैल्यू अपने को पता नहीं और नीचे भी इनफाइनाइट की पता नहीं, लेकिन पता है कि दोनों इनफाइनाइट ही हैं, तो दोनों इनफाइनाइट है तो कट हो सकते हैं, तो कट हो सकते हैं तो हो गए फिर, ठीक है।
अब नेक्स्ट क्या है, वैसे तो ऐसे कट नहीं हो सकते, चलो मान लिया अपने ऐसे है, तो क्या है कि इससे अपने को क्या पता लगा कि अतः गोलीय चालक को एक ऐसा संधारित्र माना जा सकता है जिसकी प्लेट अनंत दूरी पर भूसंपर्कित मानी गई है। मतलब जो गोलीय संधारित्र की धारिता भी इतनी होती है, तो गोलीय संधारित्र को अपने एक ऐसे गोलीय चालक जो होता है, ओनली सॉरी, गोलीय चालक को अपने ऐसे मान सकते हैं कि वो एक गोलीय संधारित्र ही है, उसमें दूसरी प्लेट है उसका जो आकार है वो क्या है, अनंत है, ठीक है, उसका आकार अपने क्या मानते हैं, अनंत मानते हैं। और नेक्स्ट क्या है, ये यहाँ से देखो क्वेश्चन ऐसे सीधा पूछ सकते हैं आपसे कि सिद्ध कीजिए कि जो गोलीय चालक है उसको एक संधारित्र, गोलीय संधारित्र माना जा सकता है जिसकी एक प्लेट भूसंपर्कित हो। तो आपको ये सारा कुछ करके दिखाना पड़ेगा जो ऊपर कैलकुलेशन की हुई है, ठीक है, ये आपको मैथमेटिकल निकाल के दिखानी पड़ेगी। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट जो पॉइंट है, देखो बच्चों ये मुझे तो सही नहीं लगा पॉइंट, वैसे क्या है, चलो ये अप्लाई हो सकता है, लेकिन आप इसको क्या है, आपको जो रिजल्ट देगा ये लगभग 70 से 80% ही सही रिजल्ट देगा इससे। और ये वाला जो रिजल्ट है ये बहुत ही ज़्यादा बड़े पिंडों पर लागू होता है कि अगर अपने आर वन और are to दोनों को बहुत बड़ा मान लें, दोनों को ही बड़ा मान लें, तो जो R one minus R two है उसका अंतर अपने डी मान लेते हैं। तो अब आर वन are to का जो गुणा होगा ये कहता है कि फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर होगा, और आर का मान यहाँ पे R one plus R two बटा दो है। भाई अगर अपने क्या करें, दोनों जो आपके गोले हैं उनका आकार पृथ्वी के आकार के बराबर मान लें, ठीक है, भाई पृथ्वी बहुत बड़ा पिंड है, इसके बराबर मान लें तो क्या होगा, दोनों पिंडों का जो साइज होगा वो लगभग बराबर सा होगा, आर वन are to. तो इन आर वन और are to का जो गुणा होगा उसको अपने फोर पाई आर स्क्वायर मान सकते हैं। भाई आर वन are to को गुणा ना करके अपने फोर पाई आर स्क्वायर निकालें जो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, और आर, आर का मान यहाँ पे R one plus R two बटा दो के बराबर मान सकते हैं। लेकिन आपको ये चीज़ कभी नहीं अप्लाई करनी सामान्य जीवन में, क्योंकि सामान्य जीवन में जो संधारित्र हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं। ये लगभग जैसे मान लो संधारित्र आपका पृथ्वी के आकार का हो तब मान सकते हो आप इसे, लेकिन ये चीज़ कहीं नहीं अप्लाई होती, आपको इसको छोड़ देना है, इसको यूज नहीं करना है, मैं आपको डायरेक्टली बोल रहा हूँ, ठीक है। फिर देखो एक क्वेश्चन है यहाँ पे, एग्जाम्पल है, क्या बुक का एग्जाम्पल आपके 4.12, चलो मैंने क्वेश्चन करवा दिया। कई स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि सर आप थोड़े बहुत क्वेश्चन साथ साथ करवाया करो, तो देखो क्वेश्चन आपको करवा दूँगा मैं बुक के, चलो अब थोड़े थोड़े मैं क्वेश्चन थोड़े थोड़े आपको करवा दिया करूँगा। देखो क्या दिया हुआ है कि गोलीय संधारित्र है, इसकी बाहरी और भीतरी गोलों की त्रिज्या 2 मीटर और 1 मीटर है। परावैद्युतांक एप्सिलॉन आर बराबर 8 वाला कांच दोनों गोलों के मध्य भरा है संधारित्र की धारिता। तो देखो धारिता सी एम, अब माध्यम भरा है तो माध्यम वाला सूत्र लगाना पड़ेगा ये वाला। तो अब आर वन का मान दो, are to का मान एक, एप्सिलॉन आर का मान आठ, बस।
तो अब इसका मान रख दो, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का मान देखो क्या किया हुआ है यहाँ पे, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को सीधा एक बटा के लिखा हुआ है, क्योंकि के का मान रखना आसान रहता है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को दोबारा सॉल्व करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो एक बटा नौ इंटू दस की पावर नौ और यहाँ पे आठ गुणा दो गुणा एक, आठ गुणा दो गुणा एक और बटा में दो माइनस एक, तो ये आ गया सोलह बटा नौ, क्योंकि आठ दूनी सोलह और दो में से एक गया एक, तो सोलह बटा नौ और ये दस की पावर नौ ऊपर चले जाएगी, सोलह बटा नौ गुणा दस की पावर माइनस नौ, यानी एक पॉइंट सात आठ इंटू दस की पावर माइनस नौ या एक पॉइंट सात आठ नौ नौ फैरेड धारिता का क्या आ जाएगा, मान आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये बच्चों था आपका आज का टॉपिक गोलीय संधारित्र की धारिता। मुझे उम्मीद है समझ आया होगा, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, उसको दोबारा सुन लेना दो तीन बार, आपको समझ आ जाएगा। और बाकी इसका ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है, जितना डीपली जाओगे उतना टॉपिक कम समझ में आता है, जितना दिया हुआ उतना समझ लो, डीपली जाने के लिए आगे बड़ी क्लासें हैं आपके पास, ठीक है। तो आइए इतना ही है इसका, बस फार्मूला आपको याद रखना है, फार्मूला क्या था। तो बाकी इसमें और ज़्यादा हार्ड टॉपिक नहीं है, इसका डायग्राम याद रख लो, पेपर में काफ़ी बार ये आया हुआ क्वेश्चन है, यानी आपके RBSE में, CBSE में हर जगह पूछा जाता है क्वेश्चन, तो इम्पोर्टेंट है, इसको अच्छे तरीके से करना आप। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.